बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to Neelo's kitchen. आज हमने oyster chicken with noodles बनाया है, तो आइए इसका प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम chicken को मैरिनेट करेंगे। ये मेरे पास 250 ग्राम्स chicken है। इसमें मैं 1 teaspoon ginger garlic paste add कर रही हूँ, 1 tablespoon chilli sauce, 1 tablespoon dark soya sauce, 1 tablespoon Worcestershire sauce, 1 tablespoon oyster sauce. इन सब चीज़ों को अच्छे से chicken में मिक्स करेंगे और इसको 15 से 20 मिनट के लिए मैरिनेट होने के लिए छोड़ देंगे। एक कढ़ाई में हम 1 टेबलस्पून सेसमी ऑयल और 2 टेबलस्पून ऑलिव ऑयल ऐड करेंगे। ये मेरे पास 4 नेस्ट हैं बॉईल हुए हुए Egg Noodles के, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। इसमें 1 tablespoon chilli sauce, 1 tablespoon Worcestershire sauce, 1 tablespoon oyster sauce और सॉल्ट टू टेस्ट ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। 1 tablespoon dark soya sauce. बस ये सब चीज़ें मिक्स करके हम इसको निकाल लेंगे। ये हमारे oyster chicken के साथ सर्व करने के लिए नूडल्स रेडी हैं। अब हम एक सॉस बनाएंगे। तो सबसे पहले मैं 1 टेबलस्पून मिरिन जो है वो ऐड कर रही हूँ इसमें, 1 tablespoon rice vinegar, 1 tablespoon Worcester sauce, 1 tablespoon dark soya sauce, 1 tablespoon oyster sauce, 1 teaspoon chicken powder और ये है मेरे पास कॉर्नफ्लावर 1 टेबलस्पून। ये सब चीज़ें इसमें ऐड करके हम इसमें 1 कप पानी ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब एक कढ़ाई में हम 2 से 3 टेबलस्पून जितना ऑलिव ऑयल ऐड करेंगे।
और 1 tbsp sesame oil. इसको गरम कर लेते हैं और फिर जो हमने ये chicken मैरिनेट की है वो इसमें ऐड कर देंगे। chicken को हाई फ्लेम पे हम स्टर फ्राई करेंगे। ये हम chicken को हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे जब तक कि इसका पानी ड्राई हो जाए। ये हमने chicken को इतना फ्राई किया है कि इसका ऑलमोस्ट वाटर भी ड्राई हो गया है और ये गल भी गई है। अब हम इसमें एक स्लाइस में कटी हुई अनियन ऐड कर देंगे, कैप्सिकम एक प्याली, आपकी मर्जी, आप डिफरेंट कलर यूज़ करें या एक ही ग्रीन कलर में ले लें। वेजिटेबल्स आपकी अपनी चॉइस है, जो आपको ज़्यादा फैंसी लगे आप यूज़ कर सकते हैं। इसको भी हम इसके साथ फ्राई करेंगे। साथ हम इसमें black pepper powder to taste add कर देंगे। जितना आपको हॉट पसंद है आप ब्लैक पेपर ऐड करें। Salt to test, एक लीफ जो है स्प्रिंग अनियन का ऐड कर देंगे। और फिर जो सॉस हमने रेडी किया था वो सॉस हम अच्छे से मिक्स करके इसमें ऐड करेंगे और इसको थोड़ा सा थिक होने तक कुक करेंगे। स्पाइसेस आप एडजस्ट कर लें अपने टेस्ट के मुताबिक। सॉल्ट और चिली और आपको ब्लैक पेपर ऐड करना हो तो आप इस स्टेज पे ऐड कर लें। लास्ट में 1 टीस्पून चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे। ये हमारी oyster chicken रेडी है सर्व करने के लिए। बस अब हम इसको डिश आउट कर लेते हैं।
आप चाहें तो इस oyster chicken को फ्राइड राइस के साथ भी सर्व कर सकते हैं। मज़ेदार से oyster chicken को ट्राई करें और मुझे अपना फीडबैक सेंड करें। इंशाअल्लाह फिर मिलते हैं किसी नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।